नमश्कर रादे रादे हरर महादेव मैं आपका आच्छा हरिद्व आज हम बात करेंगे रासी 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 में लगन कुम्ब लगन कुम्ब रास के जातकों के लिए एक बेहतरीन आउसर आपके समझ उपस्तित हो गया है उठिष्ट जागर दूठिए जागिए इस अफसर का लाप उठाये मित्र आपके शुक्र महराज भागय के घर में भाग करा रहे हैं एक साल के बात भागयम भलत शर्वदा नविद्यान चपारिशम भागय आपका डेफिनेटली सपोर्ट करेगा डेफिनेटली करेगा ना करने के पीछे कोई कारण ही नहीं है कि ना सपोर्ट करे अठारा सिप्टमबर से लेके तेरा अक्टूबर स्रेष्ट आउसर है भागयोदे के लिए स्रेष्ट आउसर है आउसरों का लाब उठाने के लिए स्रेश्ट आउसर है बिकास के लिए आर्थिक सामाजिक दोनों बिकास के लिए कब कहा कैसी कितना किस स्टाइल में आप इसको लाव ले सकते हैं पहले चैनल को सब्क्राइब कर लेजिए फिर आगे चर्चा चंद मिन्टों में तो पहले चैनल पित्र पच्चला पित्र पच्च में पित्रों का तरपण पित्रों का शाद शुद्धा वाश करेगा एक दीपक एक पिंड एक पुस्प उन लोगों के लिए जो सीमाओ पे आपके परिवार के आपके समाज के लिए सहीद हो गए उनके लिए भी एक पुश्व जरूर रखेगा जीवन में कृतग्य होना सीखे कृतग्य होना नहीं अगर आपके माहौल में आपके परिवार में कोई ऐसा परिवार है समाज में जिनके पिता नहीं रहे सहीद हो गए आपके नहीतिक जिम्मेदारी बनती है कि जाके उनका कभी न कभी हाल चाल ले लिया करिए ये वो लोग हैं जो आपके समाज के लिए आपके राष्ट के लिए साहदत दे दिये जिम्मेदारी आपकी बनती है अपने पितरों को खुश करने के लिए तरपन अवश करियेगा क्योंकि सुक्रदेवब भागे के घर में चल लाए है धर्म और अक्षदिर अच्छिता आप धर्म की रच्छा करिये यह तीन में करेंगो गोचर पहले चित्रा में क्षत्रर में चित्रा का मतलब होता है बैलेंस करके आगे बढ़ने वाला मंगल का नक्चत्र है बंद बंदों के सायोग लिजे और कर्व भाव में विस्तार दीजे अर्थ प्राप्ति का है अर्थ के बिना सब व्यर्थ है इस टकानास्ति साट टकायते तो आर्थिक रोप से संब्रिद होने का आर्थिक रोप सिफ प्रवलता का क्योंकि आपके बर्थ चार्ट में सुक्र सिफ भाग वाव के स्वामी नहीं है सुक के स्वामी है और सुक का स्वामी मूल त्रिकोडी और आइस का मतलब सुक में व्रिद्धि योगी तो भूमी बवन वाहन में मतलब आप प्रापरटी बेचना चाहते हैं प्रापरटी खरीदना चाहते हैं दोनों में आपको कम मात्रा में मिल जाएगी और अधिक मात्रा में आप बेच लेंगे घर में सुक उपभोग की सामक्रियों को ले आने का सुब समय अब आरंब हो चुका है तो सुब समय आरंब होने से क्या होता है पैसा तो चाहिए ना क्योंकि अर्थ के मिना सव्यर्थ है तो यहाँ पे सुक्रदेव आपको आर्थिक रोप से सबल बनाएंगे कभी याद रखिए द्रिष्टी पड़े या ना पड़े सुक्र कल्यूग में लच्मी पुत्र है और यह सुख्रई हो जाए या इनका सम्मंद सब्तम से एकादस से दुती भाव से छटमे से बारामे से बन जाए तो जीवन में कुछ चीज की कमी हो सकती है लेकिन पैसा जितना आपको चाहिए उतना मिलेगा देखिये पैसा से तो कोई संतुष नहीं होता नवित तेन तरपड़ी हो मनुश्या नच्गेता यमराज से कहते हैं पैसी के लालच मत दो पैसा से कोई संतुष नहीं हो सकता लाग करोण रुपए आजाए तब भी आदमी दुखी रहेगा जिसके पास जितना ज्यादा उतना दुखी फिर भी यहाँ पे धर्म के मार्ग से आपका भाग का कपाट खुल रहा है और धर्म क्या कहता है धर्म इस समय यही कहता है कि चुकि सुख का मूल लेके सुक्रदेव चल लाए है आता आप पितरों के प्रतिशद्धा वान रहिए आपके गर में जो भी विपरित लिंगी की आत्मा है या पितर है उनसे कनेक्ट होने का समय उसे अधिक लाव होगा इस वर्स आप सबसे कनेक्ट होए पितर तो पितर है लेकिन एक पॉइंट आता है जहां से आपको ज़्यादा लाव होगा और इसमें भी पितर पच्छ में भी सनिवार के दिन नहीं सुक्रवार के दिन सनिवार के दिन मतलब बेश तारिक, एककेश तारिक और 29 ये तीन डेट्स को याद रखेगा जरूर तरपर करिएगा इसकी बाद स्वाती नक्षत्र में चलेंगे स्वाती का मतलब काट के अलग कर देने वाला स्वाती डिस्करट, फालतू की चीजों को डिस्करट किया जाएगा जो अरोध आ रहे हैं जो मार्ग में रुकावटे आ रहे हैं भाग की उदय में भूमी भुवन के वाहन के विकास में सुख की प्राप्ती में उनको हटा दिया जाएगा बोले भागो यहां से एक वर्स के बाद आ रहे हैं भाई कुछ न कुछ करके जाएगे आप एक साल के बाद चुप्टी से घर पे आईए तो बेहतर करके जाते हो ना बस बेहतर करके जाएगे उसकी बाद गुरु के नक्षत्र में जाएगे जिसका नाम है विशाखा विशेशाखा विशाखा का मतलब गुरु आपके बर्थचार्ट में दो-दो धनभावों के स्वामी है तो सुक्रदेव का विशाखान जीमान है आपको आउसर मिले और आउसर का आप लाग ना उठाएं तो आप अप्पू हैं सीधे सी बात है शुक्र को ठीक करके रखेगा जीवन साथी को से अच्छा बिभार रखेगा सेफेद कलर के कपड़े पहनना थोड़ा पर्फिम और प्रिम का इस्तेमाल करके रखेग सुक्रवार के दिने या प्रत दिन ओंद्रांद्र इंद्र ओंशा शुक्राय नहां जाब करते रहेगा सब राधे राधे वोगा स्रेश्ट आउसर है लाग अवस्त्री